अरुराग जी एक सवाल ये है कि जिस तरीके से ये पूरी तस्वीर बनी और नाराजगी के खबरें भी इसी चीज़ को लेकर आई क्योंकि ये बात सामने आई कि समाजवादी पार्टी से नाराज हुए एकलेश यादोस आजम खान नाराज हुए और बहुत सारे लोगों ने इस मौके का फाइदा उठाने की कोशिच भी की क्या यहां से एक चीज मिल सकती है समाजवादी पार्टी है उठा सकती है कि आजम खान के पक्ष में वो सब कुछ करे जो आजम खान चाहते हैं और जो बिगड़ती हुई बाते हैं वो बन सकें क्या इस बारे में आप लोग स और हुच रहे हैं दिखे समाजवादी लोगों ने तो हमेशा से समयधान और नियाय पालका का संबान किया और एक किसी भी व्यट्ति हर वह में है उसके उपर अन्याय होता है तो समाजवादी पार्टी हमेशा से खड़ी उतियास घवा है और आजम खान साब तो पाटी के अर नीटा जी समय के नीटा है। मुनका तो वैसे ही बहुत बडडा सम्मान है। क्योंकि पार्टी हमेशा उनका सम्मान कर ती है। आदनी अजम साब क्यों लिए थो पार्टी के इमन में हमेशा से बहुत बड़ी जगे रही है। तो समाजवादी पार्टी हमेशा अपने लोगों का ख्याल रखती है, लेकिस सवाल भारती जनता पार्टी की आदत हो गई है, तो असली मुद्दों से जनता का दिहान भठकाने का काम कर रही है, जब से भारती जनता पार्टी की इस बात का एसास हो गया है, कि वो अब उत्त तो प्रभू आपको बता दे, लोगतंत पर चुनाओ होते रहते हैं, कई बार हम जूटे वादे करके भी चुनाओ इधर उदर से जीते हैं, चुनाओ जीतने का मतलब यह नहीं होता है, कि आप यहां अत्याचार करेंगे और कहेंगे नहीं हमने तो चुनाओ जीत लिया, इसल हो रहा है, तो होने दो चुकि हम चुनाओ जीत गए हैं, अगर यहां पर किसी तरह की घटना महलाओं के साथ हो रही है, तो होने दो चुकि हम जीत गए हैं, यहां पर चुरी डेकेती हत्या, लूट, मार, बलतकार बढ़ रहा है उत्तर पर इसमें आवाज हम उठाएंगे तो आप काओ के क्यों आवाज उठा रहे हैं, हम लोग तो चुनाओ जीत गए हैं, चुनाओ जीतने का मतलब यह नहीं हो जाता है, कि आपको सर्टिफिकेट मिल गया है कि हम महंगाई विरुजगारी बढ़े, डिजल पेट्रोल की कीमत बढ़े, खाने पीने की सामान की कीम अभी इसी मुद्णों को विपच्छन उठाये तो हम चुनाओ जीत गए हैं, तो आप चुनाओ जीते हैं प्रभू जरूर, लेकि 3 करोड़ वोट समाजवादी को भी मिले हैं, 3 करोड 80 लाख आपको मिले हैं, तो 3 करोड समाजवादी को भी मिले हैं, आप सिर्फ सत्ता में लेकिन मैं अनुराग जी को एक छूटा सा आक्णा बता देता हूं इन्हों ने कहा बेरोज़ारी चरम पर है और इनके जब इतना शासनकाल था तो बेरोज़ारी दर इनके समय में 17.1 पीजदी हुआ करती थी वरतमान में उत्तर पुदेश में 4.5 पीजदी और इनकी सरकार न शॉकरी के दुलना करें और वहुजंग समाज पार्टी ने को से 60,000 ही थी तो चाहे बेरोज़़गारी का मामला हो चाहे लॉए आरव मामला हो चाहे उत्तर प्रदेश में इंफ्रास्ट्रक्टर के डवलमेंट में चाहे उत्तर पुदेश को देख के साहे नहीं होती है और तो इनी सारी चीजों को देश कर उत्तर प्रदेश की जन्ता ने भारती जन्ता पार्टी को बट दिया कि चुनाओ तो आप जन्ता को बढ़ता के बर्गला के भी जी जाते हैं अरे साब 2014 भी हम जीते, 2017 भी जीते, 2019 भी जीते, 2020 भी जीते और 2024 भी जीतेंगे खीक आनजी एक छोटा सा रियेक्शन दे दिये, जो कोट ने पूछा है आप लोगों से उसका जवाब दे दिये, छोटा सा कि एक ही वेक्ति पर 87 मुकदमें उसमें जमाद लिजाती ते एक और मुकदमा लाद दिया जाता है ये, ये कैसे हो सकता है, क्यों हो रहा है आप ये जानिए कि पाँच साल का कारेकाल आजम खांसाब को मिला था, बहुत ही पावर्फुल मंत्री थे, इतने पावर्फुल थे कि भैंस गोजने के लिए पूरा का पूरा अमला लग जाता था, अब आप कद का अंदाजा लगा सकते हैं, कितना बड़ा कदरा होगा और जोहर इन्वर्फिट थे, किस-किस तरह के हत्रण का, ठीक है नि कि आपका कहिना है कि दुरुपयोग जो हुआ, उसमें ये तमाम चीदे होई वही आप लोग ढोड़ रहे हैं